Hello दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि copyright claim कैसे चेक करें कि मेरे चैनल पे copyright claim आया है कि नहीं। दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें दोस्तों, ऑल नोटिफिकेशन कर लें। दोस्तों आज मैं दोस्तों कॉपीराइट के क्लेम इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ कि डेली अपडेट आते रहते हैं दोस्तों क्रोम ब्राउज़र पे, मगर कुछ लोग हैं दोस्तों, कुछ बड़े यूट्यूबर हैं जो कि आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं। ओल्ड वीडियो से आप और न्यू अपडेट से मिलाते हैं, बट बहुत अंतर होता है दोस्तों। डेली अपडेट आते हैं, अलग-अलग न्यू न्यू फीचर आते हैं, जिससे आपको समझ में नहीं आता है कि हम लोग copyright claim कैसे चेक करें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए दोस्तों।
दोस्तों आ गया अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको सबसे पहले अपना डेटा को ऑन रखना है। डेटा को ऑन करने के बाद दोस्तों आपको जाना होगा अपने क्रोम के ब्राउज़र में और सर्च जाना होगा। इस थ्री डॉट पर जाने के बाद एक ऑप्शन मिलता है डेस्कटॉप साइट, जो कि दोस्तों आप सभी को मालूम होगा। ये डब्बे को दोस्तों क्लिक करके ट्रिक लगा देना है। डेस्कटॉप साइट करने के बाद दोस्तों आपको जाना होगा अपने इस दोस्तों इस थ्री लाइन पर जाना होगा दोस्तों। उससे पहले आपको अपने दोस्तों ये जो आपका सर्च हो रहा है इसे अच्छी तरीके से सर्च होने दें, नहीं तो आपको दोस्तों बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। और ये दोस्तों संजय भाई ने कमेंट किया है, thank you, उनको मैं बोलना चाहता हूँ। इस दोस्तों आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे जाना होगा, एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, आपको उस सेटिंग पर क्लिक करना है अपना copyright claim चेक करने के लिए। और दोस्तों इसे जूम आउट कर देना है। जूम आउट करने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैनल स्टेटस एंड फीचर, आपको इस पर क्लिक कर देना है सबसे ऊपर, जो कि दोस्तों आपको दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करने के बाद आपको जूम आउट कर देना है। जूम आउट करने से दोस्तों आपको जो जो भी सर्च हुआ होगा वो आपको आसानी से दिख जाएगा, जो कि आपको दोस्तों ये यहाँ पर नीचे दिख रहा है। यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ पूछा जाएगा तो आपको यहाँ से क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से जूम करना है। आप सी का एक लोगो बना होगा दोस्तों, जो कि मोनोटाइजेशन के ऊपर है, जो कि दोस्तों यहाँ पर सी है। इस पर हम लोग दोस्तों क्लिक करेंगे और इसे जूम आउट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर कॉपीराइट लिखा हुआ आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको दोस्तों जाना होगा, आपको दोस्तों जाना होगा इस वीडियो लिस्ट का ऑप्शन एक मिल जाएगा, जो कि दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा नीचे। अगर दोस्तों आपको ये कैट जो छपी हुई है आप इसे देखकर ये ना सोचें कि मेरे चैनल पर कॉपीराइट नहीं है, बिल्कुल दोस्तों बिल्कुल ये ना सोचें। आपको वीडियो लिस्ट पर जाना है, नीचे आपको मिल जाएगा दोस्तों वीडियो लिस्ट का ऑप्शन। और आप दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ मेरे चैनल पर copyright स्ट्राइक या फिर copyright claim है कि नहीं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक बार मैं फिर से क्लिक कर देता हूँ। ये थोड़ा देर में क्लिक होता है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों copyright claim, जो कि मेरे चैनल पे आ चुका है दोस्तों। मेरे इस वीडियो पर copyright claim आया है, जो कि दोस्तों बहुत ही पुराना वीडियो है, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं आप copyright claim. दोस्तों इससे आपके चैनल पर ये फ़र्क पड़ता है कि आपका दोस्तों अगर copyright claim आपके चैनल पर पड़ा हुआ है तो आपका मोनोटाइजेशन ऑन नहीं होगा, आपकी दोस्तों यूट्यूब से अर्निंग नहीं होगी। और दोस्तों इससे आपके चैनल पर बहुत फ़र्क पड़ता है, जो कि दोस्तों आप समझ सकते हैं इस copyright claim का मतलब। तो दोस्तों इसे आप देख सकते हैं यहाँ पर copyright claim है। दोस्तों आपको इसे क्या करना है, अगर ज़्यादा व्यूज है दोस्तों तो आपको इस वीडियो पर क्लिक करना होगा, आपको ये चार पांच ऑप्शन मिल जाएंगे। तो दोस्तों आपको जाना होगा इस थ्री डॉट पर।
और यहाँ पर दोस्तों डिलीट फेवर, अगर आपके ज़्यादा व्यूज नहीं है इस जिस वीडियो पर अगर आपके आए हैं और ज़्यादा व्यूज नहीं है तो आप इस डिलीट फ्लेवर पर क्लिक करके इसे रिमूव कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं इस वीडियो को। अगर दोस्तों ज़्यादा व्यूज हैं आपके वीडियो पर तो आपको दोस्तों जाना होगा, मैं आपको बताता हूँ। अगर दोस्तों आपके वीडियो पर ज़्यादा व्यूज है तो आपको एक कैंची का ऑप्शन मिलता है दोस्तों, जिससे आप अपने कॉपीराइट जो क्लेम आता है जो दोस्तों उसे आप ट्रिप उससे आप रिमूव कर सकते हैं जितना copyright स्ट्राइक होता है। दोस्तों वीडियो बहुत ही लंबा हो चुका है, आप हम मैं एक वीडियो बनाया हूँ दोस्तों जिससे आप अपने copyright claim को रिमूव कर सकते हैं, हटा सकते हैं वीडियो बिना डिलीट किए। तो आप दोस्तों नीचे थंबनेल कोई होगा वो ये प्ले लिस्ट में यूट्यूब वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching this video.